कैंजी एक अधेड़ उम्र का बेरोजगार है और उसे नौकरी करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। पर पता नहीं कैसे एक दिन उस नल्ले की लॉटरी लग जाती है और वो क्रिप्टो कॉइन की वजह से अमीर हो जाता है। लेकिन वो उन पैसों को सही चीज़ों पर इस्तेमाल नहीं करता है, बल्कि उड़ा देता है अपने शौक पूरे करने के लिए। वो यहाँ पे हंस रहा होता है बाकी लोगों के ऊपर जो रोज सुबह उठकर नौकरी करने जाते हैं। उसी वक्त ज़मीन में एक पोर्टल ओपन होता है और वो एक दूसरी दुनिया में पहुँच जाता है। उस जगह का नाम अमीर हस होता है। वहाँ अजीब दिखने वाले क्रिएचर्स केंजो को ऐसी हालत में देखकर डर जाते हैं। केंजी को जब उस जगह में ये चीज़ एहसास होती है कि उसे एक बार फिर से शुरू करना होगा गरीबी से, तो वो काफ़ी ज़्यादा रोता है, लेकिन इसका कोई भी फ़ायदा नहीं था। अब हम कुछ दिनों बाद उसे एक कंपनी में देखते हैं जहाँ पर कि वो बाकी लोगों की तरह वर्कर बना होता है। वहाँ पर एक लड़की होती है, वो उस कंपनी की डायरेक्टर होती है, उसका नाम बेसा होता है। वो अपने वर्कर्स को उस जगह में मोटिवेट कर रही होती है ये कहते हुए कि अगर उन सबको सबसे ज़्यादा पैसे कमाने हैं तो उन्हें मेहनत तो करनी होगी। हमें यहाँ मालूम पड़ता है कि वो लोग माइंस को एक्सप्लोर करते हैं और उनके अंदर से अलग तरीके का हेमनाइट रॉक को इकट्ठा करते हैं। असल में ये जो पत्थर होता है वो एनर्जी बनाने में काम आता है, जैसे कि हमारे यहाँ पेट्रोल हो गया। इसलिए ये चीज़ सबकी नीड बन चुकी है और ये पत्थर एक तरीके की अंडरग्राउंड केव्स में पाया जाता है। लेकिन इस चीज़ को पाना इतना भी ज़्यादा आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पर काफ़ी पावरफुल और ख़तरनाक मॉन्स्टर्स रहते हैं। केंजो में यहाँ पर यह भी बताता है कि इन लोगों को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई अपनी जान भी क्यों ना दे दे, इवन कि ये अपने वर्कर्स को कुत्तों की तरह काम करवाते हैं। केंजी का चीफ उसे डांट रहा होता है क्योंकि उसने पिछले मंथ बिल्कुल भी अच्छी मेहनत नहीं करी। केंजी हमें बताता है कि ऐसा कुछ नहीं है और असल में यहाँ के वर्कर्स को 16 घंटे काम किया जाता है दिन में, बिल्कुल एक मशीन की तरह, छुट्टी तो भूल ही जाओ। वो कह रहा होता है कि वापस मुझे अपने शहर जापान जाना है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था। उसी वक्त वो अपने दोस्त को भी देखता है जिसका नाम वैनी होता है। उसे भी उसका लीडर गुस्सा कर रहा होता है कि वो काम पे ध्यान नहीं दे रहा। केंजी हमें यह भी बताता है कि उसने इस दुनिया में आने के बाद लोन लिया था और ये लोन के पैसे चुकाते चुकाते उसके सर के बाल भी घिस चुके हैं। इसलिए वो जितनी मेहनत करता है महीने का उसके पास एक गोल्ड कॉइन भी नहीं बचता। उसी वक्त उसका कॉइन नीचे गिर जाता है और उसका पीछा करते करते उसे एक तरह का सीक्रेट चैम्बर दिखाई देता है। इसके बाद रात के टाइम पर केंजी अपने दोस्त यानी कि वैनी को साथ में एक फाइव स्टार होटल में ले जाता है ड्रिंक पिलाने के लिए। वो दोनों एक दूसरे का दुख देखकर रो ही रहे होते हैं। तभी उसी वक्त वैनी उससे पूछता है कि तुम्हारे पास इतने पैसे कैसे आए, तुमने तो कर्जा लिया था ना, और मैंने सुना है कि तुमने कंपनी से दस मिलियन का कर्जा लिया था, तुम उनसे कैसे चुकाओगे अगर तुम फालतू पैसे ऐसे ही खर्च करोगे तो। केंजी उससे कहता है कि उसने दस मिलियन का लोन नहीं लिया था बल्कि बीस मिलियन का लोन लिया था। उसकी बात को सुनकर वैनी कहता है कि लगता है तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है। वो उस जगह से जाने लगता है क्योंकि उसे लग रहा होता है कि शायद इस ड्रिंक के पैसे केंजी उसी से मांगने वाला है, लेकिन केंजी उसे रोक देता है और उसे एक सीक्रेट चैम्बर के बारे में बताता है जिसे कि उसने हाल ही में ही ढूंढा है। हम दोनों मिलकर उससे करोड़ों रुपए छाप सकते हैं। वैनी को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता, पर तभी भी वो तैयार हो जाता है क्योंकि वो अपने बॉस के अंडर काम करते करते थक चुका था। इसके बाद वो दोनों के दोनों ही अपनी कंपनी से रिजाइन ले लेते हैं। वैनी उससे कहता है कि तुम्हें पूरा यकीन है ना हम इस मिशन को कर पाएंगे, पर भूलो मत वहाँ पर काफी खतरनाक वाले मॉन्स्टर्स भी रहते हैं, अगर हम मारे गए तो। केंजी उससे कहता है कि अभी तो तुम बस अमीर होने के सपने देखो, बाकी सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो। इसके बाद वो वैनी को एक सीक्रेट जगह से उस अंडरग्राउंड डंजन में ले जाता है, जिस चीज पर वैनी भी काफी ज्यादा हैरान होता है। किंजी उसे बताता है कि ये चीज उसे तब मिली थी जब वो अपने सिक्के का पीछा कर रहा था। उस जगह में पहुंचने के बाद वो दोनों के दोनों नोटिस करते हैं कि उस जगह में वाकई में काफी ज्यादा डीमोनाइट स्टोन्स है। इस चीज को देखकर वैनी काफी ज्यादा इमोशनल हो जाता है कि एटलीस्ट उसके दोस्त ने उसके बारे में तो सोचा। लेकिन किंजी उससे कहता है कि उसने उसकी मदद इसलिए नहीं करी क्योंकि मुझे तुम्हारी परवाह है, बल्कि मुझे एक साथी चाहिए था इस काम करने का, क्योंकि वो इतनी सारी चीजों को अकेले नहीं ले जा सकता था। वेल, कुछ देर बाद वो दोनों के दोनों जब काफी ज्यादा डेमोनाइट स्टोन्स को इकट्ठा कर लेते हैं और ऊपर की तरफ जा ही रहे होते हैं, उसी वक्त उन दोनों का रास्ता एक काफी बड़ा ड्रैगन रोक देता है जो कि उस गुफा की रखवाली करता है। वो इतना ज्यादा भूखा था कि वो उन दोनों को खाने के लिए तैयार था। अब जिस चीज को देखकर किंजी वैनी से कहता है कि तुम वाकई में काफी अच्छे दोस्त हो, मैं तुम्हें हमेशा याद रखूंगा, तुमने मेरे लिए अपने आप को सेक्रीफाइस करा। वैनी उससे पूछता है कि क्या, और इसी वक्त वो वैनी को धक्का देते हुए ड्रैगन की तरफ खुद भाग जाता है उस जगह से। अब जिस पर कि वो ड्रैगन उसे पकड़कर खाने वाला ही था और वो इसके लिए किंजी को thanks भी बोलता है। दूसरी तरफ वैनी जो कि किंजी को गालियां दे रहा होता है। इससे पहले कि वो ड्रैगन उसे खा जाता उस जगह किंजी वापस आ जाता है और वो उस जगह में ड्रैगन के साथ बकवास करने लगता है। वो उस जगह में पहले अपने आप को उस ड्रैगन से इंट्रोड्यूस कराता है, जिसे देखकर वैनी को लग रहा होता है कि शायद वो पागल हो चुका है, लेकिन तभी वो ड्रैगन भी अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है ये कहते हुए कि मेरा नाम रिम है। तो किंजी उसके सामने एक डील रखता है, अगर तुम मुझे इस जगह से डेमोनाइट स्टोन्स ले जाने दोगे और बाकी डेमोनाइट स्टोन्स के बारे में पता दोगे तो मैं तुम्हें पूरी जिंदगी भर फ्री का खाना खिलाऊंगा। फ्री का खाने का नाम सुनकर वो रिम एक लड़की में बदल जाता है, यानी कि वो ड्रैगन असल में एक लड़की थी। अब उसे उस जगह में देखकर किंजी काफी ज्यादा खुश होता है क्योंकि अब वो एक ड्रैगन से डील करने के बाद बहुत ज्यादा अमीर होने वाला था। होता भी यही है, इस महीने उनकी सेल्स काफी ज्यादा बढ़ जाती है और वो लोग अमीर तो हो जाते हैं, लेकिन किंजी अभी भी गरीब था क्योंकि उसके हिस्से के जितने भी पैसे थे वो सारे के सारे रिम के खाने में खर्च हो जा रहे थे, क्योंकि रिम का पेट नहीं बल्कि इंडिया गेट था। इसलिए किंजी डिसाइड करता है कि अब वो पहले से भी ज्यादा मेहनत करेगा। वो वैनी के साथ यही करता है, लेकिन एक बार उन्हें एक जगह मिलती है जहाँ से कि उन्हें काफी अलग अलग तरह के वेपन्स दिखाई देते हैं। वो दोनों उसे साफ कर रहे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि आखिर इसका हमें कितने तक दाम मिल सकता है शहर में। उसी वक्त रिम सामने आती है और कहती है कि असल में जिसे तुमने हाथ में पकड़ा है वो मेरी पॉटी है। इस बात को सुनकर किंजी काफी ज्यादा शौक होता है और उस वेपन को वैनी की तरफ फेंक देता है। वो वेपन वैनी के सर में जाकर लगता है। एनीवे यहाँ पर किंजी रिम से पूछता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो रिम बताती है कि वो यहाँ पर जब उसे खाना नहीं मिलता था तो वो इन रेयर आइटम्स और पर्ल्स को खा जाती थी और उसके बाद वो चीज मैजिकल वेपन्स में बदल जाती है। उसी वक्त रिम उस जगह में फिर से खाने के लिए जिद करने लगते हैं, जिस बात को सुनकर किंजी को कुछ भी समझ में नहीं आता कि आखिर वो इस जगह में उसके लिए खाने के लिए कहाँ से लेके आएगा। उसी वक्त वैनी उसे अपनी पूंछ देने लगता है। इस बात को देखकर किंजी उससे कहता है कि क्या तुम बिना पूंछ के सही हो। वैनी कहता है कि मैं एक लिजार्ड हूँ और मेरी पूंछ वापस से उग जाएगी। किंजी को कुछ भी समझ में नहीं आता कि क्या इसका दिमाग खराब हो चुका है। तो उसी तरह वैनी उससे कहता है कि आप जो कहेंगे मैं वही करूंगा।
उसकी बात को सुनकर इस बार किंजी का शक यकीन में बदल जाता है कि वाकई में उसका दिमाग खराब हो चुका है। लेकिन रिम उसे बताती है कि ज़रूर जो वेपन उसके सर पे लगा था उसकी वजह से ये चीज़ हुई होगी, क्योंकि उससे हम बाकी लोगों को हिप्नोटाइज कर सकते हैं। जिस पर कि किंजो को एक आइडिया आता है और अब वो अपने यहाँ के सारे वर्कर्स को और लीडर्स को इस जगह में उसका गुलाम बनाकर काम कराने लगता है और मन ही मन खुश होने लगता है कि अब वो जल्दी अमीर होने वाला है फिर से। वैनी उसे समझाने की कोशिश करता है कि फिर तो इस हिसाब से तुम पर और उन पर कोई भी अंतर नहीं रह जाएगा। तुम्हें नहीं लगता ये चीज़ गलत है किसी से नॉन स्टॉप काम कराना? तो किंजी उससे कहता है कि भूल गए हमारे बॉस हमसे कैसा काम कराते थे और मुझे लगता है कि ये चीज़ हमारे लिए सही है। बट अफसोस समय के साथ साथ ये काम भी किंजी का फेल होने लगता है क्योंकि वो लोग अब बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके थे और उनके अंदर थोड़ी सी भी एनर्जी नहीं बची थी। वो वैनी को रेड बुल्स लाने के लिए कहता है, लेकिन अब इस चीज़ का भी कोई फर्क नहीं पड़ता उन लोगों के ऊपर। किंजी कहता है कि मुझे नहीं लगता वो लोग इस चीज़ से खुश नहीं है, देखो उनको। वैनी कहता है कि वो तो दिख ही रहा है। दूसरी तरफ रिम जो कि उस वेपन का इस्तेमाल कर रहे होते हैं उन लोगों के ऊपर, उसी वक्त वो वेपन टूट जाता है और यहाँ किंजी जो कि लंबी लंबी फेंक रहा होता है कि कैसे वो अगर इन लोगों से हमेशा ऐसे ही काम कराएंगे तो वो जल्द ही काफी ज्यादा अमीर हो जाएंगे। हम यहाँ देखते हैं कि उस वेपन के टूटने के बाद उन लोगों के ऊपर जो हिप्नोटाइज का मैजिक था वो खत्म हो चुका था, इसलिए उन लोगों ने किंजी की पूरी बात सुन चुकी थी और अब उन्हें उसके ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा आ रही थी। वो किंजी को पकड़कर काफी ज्यादा ठोकते हैं और उसने जितना भी कमाया था उस सबको भी ले जाते हैं। इतनी मार खाने के बाद यहाँ पर रिम उससे पूछती कि क्या उसे कुछ खाने के लिए मिल सकता है। किंजी उससे गुस्से में कहता है कि मुझे ही खा जाओ और उस बात को रिम सीरियस ले लेती है। तो किंजी उससे कहता है कि वो तो बस मजाक कर रहा था। वेल अगले दिन हम किंजी को देखते हैं जिसने कि वापस से अपनी नौकरी को ज्वाइन कर चुका था। वहाँ उन्हें ऊपर की पोस्ट दी जाती है, यानी कि अब वो लोग मजदूरों की तरह काम नहीं करेंगे बल्कि किंजी और वैनी ग्रुप एट के साथ जाकर डंजन को एक्सप्लोर करेंगे और उनकी मदद करेंगे ट्रेजर्स को ढूंढने के लिए। वैसे काम पहले के मुताबिक इतना बेकार भी नहीं था, लेकिन जब वो दोनों के दोनों काम करते हैं तो वहाँ की मुसीबतें पहले से दुगनी थी, यानी कि डंजन को अच्छे से साफ करना और रेयर रेयर आइटम्स को कलेक्ट करना। एक दिन जब वो काम कर ही रहे होते हैं, वैनी को एक तरह का बॉक्स दिखाई देता है। जैसे ही वो उस बॉक्स को खोलता है उसके अंदर का टेंटिकल वाला मॉन्स्टर उसे पकड़ लेता है और यहाँ अपने दोस्त वैनी को बचाने के लिए किंजी सारे रेयर आइटम्स को उसकी तरफ फेंकने लगता है, जिस पर कि वो मॉन्स्टर मर तो जाता है लेकिन वो आइटम्स टूट जाते हैं। इसकी वजह से उनको कंपनी से काफ़ी ज़्यादा डांट भी पड़ती है और वैनी की तबीयत ख़राब थी तो उसके बदले का काम भी किंजी की तरफ सौंप दिया जाता है, लेकिन बदले में उसे एक भी रुपए नहीं दिए जाते क्योंकि उसने इतना ज़्यादा नुकसान जो कर चुका था। वेल जब किंजी घर आता है वो रिम को खाने के बदले कचरा दे देता है, जिसे देखकर रिम बिल्कुल भी खुश नहीं होती है। बट उसी वक्त उसे एक अच्छी खुशबू आने लगती है और उसे मालूम पड़ता है कि किंजी काफ़ी रेयर मीट को छुपा रहा था अपने खाने के लिए, लेकिन अफसोस वो किंजी को कूट कर उस मीट को खुद ही खा जाती है। इस चीज पर किंजी काफी ज्यादा गुस्सा होता है, लेकिन तभी भी वो कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए वो हर बार की तरह अपने काम के लिए उस डंजन की तरफ निकल पड़ता है। वेल काम के दौरान उसे एक हंटर लड़की दिखाई देती है, उसका नाम राइजा होता है। वो किसी तरीके के क्रिएचर से भाग रही होती है क्योंकि उसके पीछे बड़े बड़े आंट्स पड़े हुए थे। अब जिस पर राइजा उससे कहती कि मैं तुम्हारी सीनियर हूँ, इसलिए तुम्हें मेरे को बचाने के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस करना होगा, जाओ उन आंट्स के सामने। अब जिस पर कि केंजी उस जगह में उससे भी तेज भागने लगता है और वो दोनों के दोनों ही भागते भागते नदी में कूद जाते हैं और वहाँ के जरिए सिटी में पहुंच जाते हैं। लेकिन अफसोस उनका पीछा करते करते वो आंट्स भी सिटी में पहुंच जाती है। फिर सिटी में पहुंचने के बाद वो अपनी कंपनी की तरफ कॉल मिलाते हैं। केंजी उन लोगों को समझाने की कोशिश करता है कि उनके साथ साथ डंजन के मॉन्स्टर्स इस जगह में पहुंच चुके हैं, उन्हें जल्द से जल्द कुछ करना होगा, लेकिन कंपनी उनकी एक भी बात नहीं सुनती। उन्हें लग रहा होता है कि शायद किंजी ने दारू पी है और वो यहाँ पर ड्रामा कर रहा है, लेकिन अफसोस तब तक देर हो चुकी थी। वो आंट्स उस जगह में तबाही मचाने लगती है। उन्हें रोकने के लिए किंजी और वो के सब लोग मिलकर उस जगह की सारी चीजों को देखने लगते हैं। तो उन्हें उस जगह में एक तरह का मैजिक पोशन दिखाई देता है जिससे कि वो लोग कुछ देर के लिए आंट्स में बदल सकते हैं। वेल चींटी बनने के बाद वो सबके सब बाकी चींटियों के ग्रुप के साथ मिल जाते हैं। किंजी एक आंट से बात करने की कोशिश करता है, उससे कहता है कि हमें अपनी क्वीन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करना चाहिए, वो हमसे लगातार काम कराते रहती है, तुम्हें नहीं लगता ये गलत है? वेल किंजी की बातों का असर पहले तो उन लोगों के ऊपर नहीं होता, लेकिन धीरे धीरे कर कर उन लोगों को भी लगने लगता है कि वाकई में किंजी बिल्कुल सही कह रहा है। इसलिए सबके सब आंट्स पोस्टर लेकर उस जगह में क्वीन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करने लगते हैं और आजादी के नारे गाने लगते हैं। उसी वक्त किंजी और वो बाकी लोग उनके पोशन का असर खत्म हो चुका था, इसलिए वो ह्यूमन फॉर्म में आ जाते हैं। और क्वीन को जब ये बात मालूम पड़ती है तो वो एक बड़े से मॉन्स्टर में बदल जाती है उन लोगों को खत्म करने के लिए। लेकिन अच्छी बात तो ये थी उस जगह में रिम भी पहुंच जाती है और वो इस जगह में इतने सारे आंट्स मॉन्स्टर को देखकर उनके पीछे पीछे भागने लगती है क्योंकि उसे काफी तेज भूख लगी थी। किंजी रिम को रोकने के लिए अपने पास पड़ी महंगी वाली मीट को उसे दे देता है, जिस पर कि रिम चुपचाप उसे खाने लगती है। इसे देखकर क्वीन काफी ज्यादा इम्प्रेस होती है किंजी की इस बहादुरी से। वो किंजी को पे करने के लिए तैयार हो जाते हैं उसके साथ काम करने के लिए। अब कुछ दिनों बाद फैनी भी ठीक होकर आ जाता है काम पर वापस। तो किंजी उससे कहता है कि मैं अपनी अलग से कंपनी खोलना चाहता हूँ, लेकिन वैनी कहता है कि उससे पहले तो हमें ट्रेनिंग लेनी होगी क्योंकि अगर हमें हंटर्स हायर करने होंगे तो हमें खुद भी हंटर्स बनना होगा। जिस पर कि किंजी तैयार हो जाता है ट्रेनिंग लेने के लिए। वेल वो ट्रेनिंग के लिए जो क्वेर्क आइलैंड में चले जाते हैं जहां उनका मास्टर एक पिग होता है। वो पिग मास्टर उन दोनों को लेकर एक गुफा में ले जाता है जहां तीन सरों वाला मॉन्स्टर था। उन दोनों को उससे लड़ना था, लेकिन जैसे ही वो मॉन्स्टर वैनी की तरफ अटैक करता है तो वैनी डर के मारे कुछ भी नहीं कर पाता और किंजी का भी प्लान फेल हो जाता है, जिस पर कि वो पिग उसके नीचे बम लगाकर उसे मार देता है। इसके बाद वो पिग उन दोनों के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा करता है कि आखिर उन दोनों ने कुछ क्यों नहीं करा। एनीवेज अगले दिन उनका अगला टेस्ट था जहां उन्हें पहाड़ी के ऊपर चढ़ना था। वो सबके सब लोगों की हालत बहुत ज्यादा खराब थी और उस जगह में उस पिग को खाता हुआ देखकर उन्हें भी भूख लगने लगती है। बट अफसोस वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। इसके बाद वो पहाड़ी की तरफ़ चढ़ने लगते हैं, जहाँ रास्ते में किंजी की हालत टाइट हो जाती है। भूख के मारे वो पास पड़े हुए प्लांट्स को खाने की कोशिश करता है। बट वैनी उसे रोक देता है ये कहते हुए कि ये फ्रूट्स और पौधे पॉइजनस भी हो सकते हैं। किंजी कहता है कि तुम्हें कैसे पता? तो वैनी बताता है कि मैं गाँव में ही पैदा हुआ था। वेल, ऊपर पहाड़ी में पहुँच जाने के बाद उनका नेक्स्ट टारगेट था मेडिटेशन करना। और जो बंदा ढंग से मेडिटेशन नहीं कर रहा था वो पिग उसे काफ़ी ज़्यादा पीटता है। वेल, आज का टास्क खत्म होने के बाद हम देखते हैं कि किंजी कितना ज़्यादा थक चुका था लेकिन वो अपने दोस्त वैनी को देखता है जो कि अजीब सी हरकतें कर रहा है। मानो कि उसे इतना सब कुछ करने के बाद थोड़ी सी भी थकान नहीं लगी हो। और वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है अपनी कंपनी के साथ काम करने के लिए। किंजी यहाँ पे नोटिस करता है कि आधे से ज़्यादा लोग बिल्कुल उसके दोस्त की तरह ही बिहेव कर रहे हैं। तो उससे यहाँ पर शक होने लगता है कि शायद वो पिग वाला बंदा हम लोगों को हिप्नोटाइज करने की कोशिश कर रहा है, जिससे कि हम सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी कंपनी में ही काम करें। कुछ दिन ऐसे ही बीतते जाते हैं, उन लोगों से वो कुत्तों की तरह काम करवाते हैं और हम देखते हैं कि इस दौरान किंजी भी उनकी हिप्नोटाइज के जाल में फंस चुका था। हम देखते हैं कि कैसे वो पिग ब्लैक मैजिक का यूज़ करके उन लोगों को हिप्नोटाइज कर रहा था। फाइनली वो डे भी आ जाता है जब उनकी ट्रेनिंग खत्म होने वाली थी। उससे पहले वो अपनी कंपनी की लीडर से भी मिलते हैं, यानी कि बेल्सा से। बेल्सा उस जगह में उन लोगों को भाषण दे रही होती है। अब जिस पर कि वो सबके सब लोग उससे कहते हैं कि वो बेल्सा की कंपनी में काम करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। फाइनली उस आइलैंड में ट्रेनिंग खत्म करने के बाद वो पिग उन लोगों को वापस कंपनी की तरफ़ भेज देता है और यहाँ वो जाने से पहले उन लोगों को अलग अलग फिगर्स वाली डॉल देता है। इस जगह से यादगारी बनाने के लिए वो सब के सब लोग वही कर रहे होते हैं। यहाँ पर केंजी जब उस फिगर को देखकर उसकी खूबसूरती के बारे में बोल रहा होता है, उसी वक्त एक बंदा उससे टकराता है जिस पर कि उसका फिगर टूट कर गिर जाता है। उस फिगर के टूटने के बाद केंजी होश में आ जाता है और इसके बाद वो वैनी का स्टेचू भी तोड़ देता है और उसे मुक्का मारकर उसे भी होश में ले आता है। वो दोनों के दोनों उस जगह में सोचने लगता है कि वो कब से बेवकूफ़ बन रहे थे उस पिग को हिप्नोटाइज की वजह से। किंजी कहता है कि काश अगर उस दिन मैं वो प्लांट्स खा देता तो शायद मैं हिप्नोटाइज से बच जाता। वैनी उसकी बातों में एग्री था, बट वो कहता है कि इसके रिस्क भी तो थे। लेकिन किंजी उससे कहता है कि जानते हो, उस जगह में जाने से पहले मैंने पिग के वर्कर्स को भी वो चीज़ खिला दी थी जो कि उसके अंदर काम करते हैं। और जैसे ही उनकी शिप थोड़ा सा आगे क्या बढ़ती है, उस आइलैंड में काफ़ी बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। एनीवेज इस मिशन के खत्म होने के बाद वो दोनों के दोनों वापस अपनी कंपनी में लौट जाते हैं, जहां अब उन्हें हंटर की ड्यूटी मिलने वाली थी। वहाँ पर वो एक शिया नाम की लड़की से भी मिलता है, जिसके ग्रुप के अंदर वो लोग काम करने वाले थे। और आज से वो उन दोनों की सुपरवाइजर भी है। वैनाई उस पर लाइन मारने लगता है और उसकी तारीफ़ करने लगता है तो शर्मा के शिया उसे थोड़ा सा धक्का दे देते हैं, लेकिन वैनी वो डायरेक्ट दीवार में गिरकर बेहोश हो जाता है। बेचारा एक बार फिर से हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है। इससे पता लगाया जा सकता था कि वाकई में शिया कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वेल, अब सिर्फ़ शिया के साथ उस जगह में ही बचा हुआ था, इसलिए वो उस जगह में उसे ज्ञान देने लगती है। वो उसे बताती है कि तुम्हें तो मालूम है कि माइनर ग्रुप्स को बहुत कम सैलरी मिलती है, लेकिन हम जैसे हंटर्स को काफी ज्यादा पे किया जाता है। इसके बाद वो उसे वेपन्स भी दिखाने ले जाती है जिसे हंटर्स यूज करते हैं। किंजी उस जगह में सवाल करता है कि मेरे हिसाब से जो माइनर्स होते हैं वो ज्यादा काम करते हैं, हंटर्स तो सिर्फ फाइट ही करते होंगे, लेकिन माइनर्स से कुत्तों की तरह काम किया जाता है। उस बात पर शिया काफी ज्यादा भड़क जाती है और उसे अपने साथ ले जाती है दिखाने के लिए कि हंटर्स कितना काम करते हैं। वो डंजन के थर्ड लेवल में जाकर किंजी को एक मॉन्स्टर के साथ लड़ने के लिए कहती है, लेकिन उस मॉन्स्टर को देखकर किंजी की पहले ही फट जाती है। तो अब जिस पर शिया बड़ी आसानी से उस मॉन्स्टर को हरा देती है। किंजी से सवाल करती है कि क्या तुम डरपोक हो, तुमने उसके साथ फाइट क्यों नहीं करी? हाँ, क्या तुम इस कंपनी के बनाए हुए रूल्स को तोड़ना चाहते हो? तुम्हें मालूम है ना कि यहाँ के मॉन्स्टर हमारे दोस्त नहीं है बल्कि दुश्मन है, तुमने उसके ऊपर अटैक क्यों नहीं करा? यहाँ वो किंजी के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगती है। उसी वक्त किंजी उस जगह में रिम को समन कर देता है, लेकिन अफसोस वो अटैक रिम को ही लग जाता है और गुस्से में आकर रिम एक बड़ी लड़की में बदल जाती है और उसे काफी कूटती है। कुछ देर बाद हम सिया को देखते हैं जिससे कि रिम ने बांधा हुआ था। वेल उस जगह में आंट क्वीन भी आ जाती है और किंजी भी साथ में था। इन सारी चीजों को देखकर शिया उससे पूछती है कि तुमने ये बात कंपनी को क्यों नहीं बताई कि तुमने यहाँ के मॉन्स्टर्स के साथ दोस्ती करके रखी हुई है, क्या तुम्हें मालूम नहीं है ये रूल्स के खिलाफ है? लेकिन उसी वक्त किंजी और वो बाकी सबके सब शिया के साथ एक फोटो ले लेते हैं और यहाँ पर किंजी उसे ब्लैकमेल करने लगता है ये कहते हुए कि अगर उसने उसका साथ नहीं दिया तो वो ये फोटो कंपनी के लोगों को दिखा देगा, ये कहते हुए कि तुम भी हम सबके साथ मिली हुई थी। किंजी चाहता था कि श्रेया भी उनके ब्लैक ग्रुप को ज्वाइन करते और ब्लैक ग्रुप और कोई नहीं बल्कि किंजी का ग्रुप है उन मॉन्स्टर्स के साथ। अगले सीन में हम किंजी को देखते हैं जो कि रिम के लिए खाना खरीदते हुए शहर से वापस लौट रहा होता है। उसी वक्त कुछ लोग उसे एक गली में ले जाते हैं। वहाँ पर हम एक राइजा नाम के बंदे को देखते हैं जिससे कि किंजी ने लोन लिया हुआ था और वो किंजी को धमकाने लगता है कि उसके पास कुछ ही दिन बचे हैं, जल्दी से जल्दी हमारे फाइव मिलियन का लोन चुका दो नहीं तो हम तुम्हें बहुत कूटेंगे। अब इसके बाद हम किंजी को देखते हैं जब वो बाकी लोगों के पास लौटता है तो वो शिया से कहता है कि उसे कुछ भी करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने होंगे। शिया कहती है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ और इसके बाद वो वेनी को और केंजी को लेकर डंजन में आ जाती है जहाँ वो लोग मॉन्स्टर्स को हराते हैं और काफी बेरहमी से मार देते हैं। शिया उससे कहती है कि इनके पार्ट्स को हम बेच सकते हैं, लेकिन इस जगह में किंजी नोटिस करता है कि इतने मॉन्स्टर्स को मारने के बावजूद भी वो पाँच मिलियन तक इकट्ठा नहीं कर पाएगा। इसके बाद यहाँ पर किंजी के दिमाग में एक आइडिया आता है और हम देखते हैं कि किंजी ने उस जगह में मॉन्स्टर फार्म को बना चुका था जहाँ अलग अलग तरह के मॉन्स्टर्स थे। वो शिया से कहता है कि क्यों ना हम इन लोगों को इस जगह में पालते हैं और इनके रेयर रेयर आइटम्स को निकाल लेंगे जैसे कि सिंग वगैरह और उन्हें जाकर बेच देंगे। इससे इन लोगों को भी ज्यादा तकलीफ नहीं होगी और हम ज्यादा से ज्यादा रुपए भी कमा सकते हैं, है ना। और रही बात इन मॉन्स्टर्स को संभालने की, तो उसे रिम अकेले ही देख लेगी। उसकी आइडिया में शिया कहती है कि वैसे मुझे लगा नहीं था कि तुम्हारे पास भी दिमाग होगा। उसी वक्त उस जगह में अर्थक्वेक आ जाता है, जिसकी वजह से शिया और किंजी डंजन के नीचे वाले फ्लोर में गिर पड़ते हैं। वेल उस जगह में पहुँचने के बाद वो लोग नोटिस करते हैं कि वहाँ ऑलरेडी काफी ज्यादा पावरफुल वाले मॉन्स्टर्स है, तो जिस पर शिया अपने आप को बचाने के लिए उन सारे मॉन्स्टर को हरा देती है। उसकी पावर्स को देखकर किंजी उसकी तारीफ करता है, लेकिन उसी वक्त उस जगह में उस फ्लोर का सबसे पावरफुल वाला मॉन्स्टर आ जाता है। उसका नाम मैजिन होता है और वो उस जगह में शिया के ऊपर अटैक करने लगता है, क्योंकि उसे भी मालूम था कि किंजी इतना ज्यादा पावरफुल नहीं था, इसलिए उसके साथ लड़कर मजा नहीं आएगा। यहाँ शिया जब उसके साथ फाइट कर रही होती है तो वो उसके ऊपर भारी पड़ने लगता है। किंजी शिया के पास आता है और कहता है कि तुम्हारे पास वो टेलीपोर्ट वाला स्टोन था ना, तुम उसे यूज क्यों नहीं करती हो? लेकिन शिया बताती है कि हम दोनों में से सिर्फ एक ही बंदा टेलीपोर्ट हो पाएगा। वेल वो चीज वो किंजी को दे देती है उसकी जान बचाने के लिए, लेकिन किंजी उस स्टोन को ऑफ कर देता है और स्टोन को पकड़कर उस मॉन्स्टर की तरफ फेंक देता है, जिस पर कि वो मॉन्स्टर टेलीपोर्ट होकर शहर के ऊपर की तरफ पहुंच जाता है और वो वहां पहुंचते ही तबाही मचाने लगता है। यहाँ नीचे किंजी कह रहा होता है कि मुझे मालूम है वो कुछ ही देर में इस जगह में आने ही वाला होगा, क्योंकि उस मॉन्स्टर को तुम्हारी पावर चाहिए, क्योंकि तुम सबसे ज्यादा स्ट्रांग हो इस जगह में, इसलिए हमें जल्द से जल्द कुछ करना होगा। थोड़ी देर बाद वो मॉन्स्टर उस जगह में फाइनली आ जाता है, जैसा कि किंजी ने कहा था। उसके आते ही किंजी उस जगह में उस ट्रैप को एक्टिवेट कर देता है, जिससे कि मैजिन डायरेक्ट एक गड्ढे में गिर जाता है और आंट क्वीन की आर्मी के साथ मिलकर वो उस गड्ढे में सीमेंट डालने लगता है और शिया अपनी मैजिक पावर से उस सीमेंट को जल्द से जल्द सुखाने की कोशिश करती है, लेकिन अफसोस उनका प्लान ए फेल हो जाता है, क्योंकि मैजिन बड़ी आसानी से उस जगह से निकल जाता है। अब वो प्लान बी की तरफ जाने लगता है, जहां वो शिया को चारे की तरह लकड़ी में बांध देते हैं और उस मॉन्स्टर को अपना पीछा करवाने लगता है। वेल इस प्लान के बारे में तो खुद शिया को भी नहीं मालूम था। वो मॉन्स्टर उसके पीछे भाग रहा होता है और हम यहाँ देखते हैं कि किंजी एक चट्टान को क्रॉस कर देता है, लेकिन अफसोस वो मॉन्स्टर जिसने कि उस चट्टान को नहीं देखा था वो उससे टकरा कर लावा खाई में गिर जाता है और उस पर आग लगने लगती है। लेकिन वो मॉन्स्टर उस जगह में लाइटनिंग आसपास फेंकने लगता है, जिसे देखकर शिया कहती कि बस बहुत हो गया, अब हम और नहीं भाग सकते, तुम जाओ इस जगह से, मैं इस जगह में अपने आप को सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हूँ, अपनी कंपनी के लिए मैं इतना तो कर ही सकती हूँ। उसकी बातों पर किंजी कहता है कि मुझे मालूम है तुम ये सब कुछ किस लिए कर रही हो, अपने फादर के लिए, है ना, क्योंकि तुम्हारे फादर एक फेलियर थे। अब उसकी बात पर शिया को उस जगह में गुस्सा आने लगती है और वो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, उन्होंने इस कंपनी के लिए कितना कुछ करा और आज मैं भी इस कंपनी के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हूँ, तो उसमें गलत बात क्या है। केंजी उसे समझाता है कि वो और इसके इस डिसीजन से उस कंपनी को घंटा फर्क नहीं पड़ता। वेल वो उससे कहता है कि अगर तुम्हें लड़ना है तो तुम्हें बहादुर की तरह लड़ो, ना कि अपने आप को सेक्रीफाइस करो। अब जिस पर कि शिया एग्री हो जाती है और वो अपनी पूरी पावर के साथ उस मॉन्स्टर की तरफ अटैक करने लगती है, लेकिन तब भी वो उसे नहीं हरा पाती। अब इसे देखकर जैसी वो मॉन्स्टर उस जगह में शिया और किंजी को मारने वाला था, उससे पहले रिम आकर किंजी को बचाने के लिए अपने मॉन्स्टर फॉर्म में आ जाती है और उसके साथ फाइट करके उसे भी हरा देती है, क्योंकि आखिर वो किंजी को कैसे मरने दे सकती थी, क्योंकि किंजी ने उससे वादा करा था कि वो उसे इस पूरी ज़िंदगी भर अच्छा खाना जो खिलाएगा। जब वो दोनों के दोनों एक जगह में खड़े होते हैं, उसी वक्त एक पोर्टल ओपन होता है और वो दोनों के दोनों उस पोर्टल में गिरने लगते हैं। उसी दौरान किंजी नोटिस करता है कि ये चीज़ पहले भी हो चुकी है, जब मैं जापान से डायरेक्ट इस जगह में पहुँच गया था ऐसी पोर्टल की वजह से। उसकी आँख बंद हो जाती है उस जगह में और जब उसकी आँख खुलती है तो वो अपने आप को जापान में अपने घर में पाता है। ये चीज़ देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है कि वो वापस तो लौटा, क्या मैं कोई सपना देख रहा था तब से, इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और उस जगह में टीवी ऑन कर देता है। टीवी में वो न्यूज़ देखता है रिम के बारे में कि रिम पूरी सिटी में किंजी को ही ढूंढ रही है और उसने आसपास तबाही मचा चुकी है। न्यूज़ वाले भी जानना चाहते हैं कि आखिर किंजी नाम का बंदा है कौन, जिसे देखकर किंजी काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। उसी वक्त उस जगह में रिम भी पहुँच जाती है, जो कि आते ही उससे खाना मांगने लगती है। तभी उसकी आंख भी खुल जाती है और उसे मालूम पड़ता है कि ये सिर्फ़ एक सपना था और बल्कि रिम तो उसके पास ही है, जो कि उसका पैर चपा रही है सोए में भी। लेकिन हैरान कर देने वाली बात तो ये थी कि वो दोनों एक अलग ही जगह में पहुँच चुके हैं, यानी कि अभी जिस मॉन्स्टर से उन्होंने थोड़ी देर पहले लड़ाई करी थी उससे लगभग 300 साल आगे आ चुके हैं वो लोग, यानी कि फ्यूचर में। उसी वक्त उस जगह में रेंगा नाम की लड़की भी आ जाती है, जो कि उन्हें पूरी बात बताती है इस टाइम पर इंसान बिल्कुल खत्म होने की तादाद में आ चुके हैं और वो इस काम के लिए किंजी की मदद चाहते हैं। किंजी को लग रहा होता है कि इस लड़की ने नशा करा है और वो इस जगह से भागने के लिए रिम को दीवार तोड़ने के लिए कहता है। जैसे ही वो लोग उस जगह से बाहर निकलते हैं तो वो देखते हैं कि वाकई में ये जगह काफी ज्यादा डेवलप हो चुकी है, यानी कि पूरा शहर सिर्फ और सिर्फ लोहे से बना हुआ है, वहाँ की बिल्डिंग से लेकर सब कुछ। इसके बाद वो वापस से अंडरग्राउंड में चले जाते हैं, जहाँ एक बंदा आकर उसका नाम जेजल होता है और वो इस सिटी का लीडर है। वो यहाँ पर किंजी से कहता है कि जो रेंगा कह रही है वो बिल्कुल सही है। आज से लगभग 300 साल पहले पैसा की कंपनी ने लोगों के ऊपर इतने ज्यादा अत्याचार करे थे, जिसके वजह से इंसान धीरे धीरे करके काम के बोझ की वजह से खत्म होने लगे। इसी मौके का फायदा डेमन किंग ने उठाया और उसने मॉन्स्टर्स को इंसानी इलाकों में कब्जा करने के लिए भेज दिया और अब ऊपरी सरफेस में जितना भी एरिया है वो मॉन्स्टर्स के अंदर आता है। इसके बाद जेंडल उस जगह में किंसी को लेकर बाकी बचे हुए इंसानों की तरफ ले जाता है, जो कि सिर्फ अभी कुछ ही थे। किंसी को उस जगह में देखकर उन सबको लग रहा होता है कि अब वो एक बार फिर से इंसानों को बचा लेगा डीमन किंग से, इसलिए उन्होंने इस जगह में किंजी को समन किया है ह्यूमैनिटी को बचाने के लिए। वो सबके सब उस जगह में किंजी को अपना मसीहा समझ रहे होते हैं। किंजी को लग रहा होता है कि वो सबके सब लोग मिलकर उसे पागल बना रहे हैं, आखिर वो कैसे इन लोगों की मदद कर सकता है और ये लोग खुद से फाइट क्यों नहीं करते, इसलिए वो उस जगह से जाने लगता है, लेकिन जेंडल उसे रोक देता है की तरफ गन पॉइंट करते हुए और उसे डराते हुए कि अगर तुम इस जगह से गए तो हम तुम्हें शूट कर देंगे। लेकिन किंजी को इस चीज से थोड़ा सा भी फर्क नहीं पड़ता, जिस पर कि जेजल उसके सामने एक शर्त रखता है, ठीक है फिर अगर तुमने ये मिशन पूरा कर दिया तो हम तुम्हें वापस से जापान भेज देंगे, क्योंकि उन लोगों के पास टाइम मशीन है। उनकी ऐसी बातों को सुनकर किंजी उस डील में एग्री हो जाता है। थोड़ी देर बाद उनके पास रेंगा आती है, जो कि उन लोगों को अपने साथ बाहर ले जाने वाली थी डीमन किंग के पास। लेकिन रेंगा की ऐसी हरकतों को देखकर किंसी को उसके ऊपर डाउट होने लगता है और उसे ये चीज़ भी मालूम पड़ जाती है कि रेंगा असल में एक लड़की नहीं, बल्कि लड़का है। लेकिन वो तभी भी उसे अपनी टीम में रख लेता है। इसके बाद वो लोग डीमन किंग की खोज में निकल जाते हैं, जहाँ रास्ते में ही रिम को भूख लगने लगती है और उसे भूखा देखकर वो लोग जल्दी से जल्दी इस मिशन को पूरा करने के लिए डीमन किंग के एरिया की तरफ़ निकल पड़ता है। वो जैसे उस कास्टर के गेट में पहुँचते हैं तो रेंगा उस जगह का दरवाज़ा तोड़ देती है, जिसे देखकर उसका गार्ड बाहर निकलकर उन लोगों से पूछने लगता है कि तुम, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे कास्टल का दरवाज़ा तोड़ने की? तुम दरवाज़ा बचा कर भी तो अंदर आ सकते थे। और अब वो उन लोगों के ऊपर गुस्सा करने लगता है। लेकिन किंजी को इस जगह में मालूम पड़ता है कि असल में ये डीमन किंग का कास्टल नहीं, बल्कि आंट क्वीन का कास्टल है। अब जिस पर की किंजी उस जगह में माफ़ी मांगने लगता है वहाँ के गार्ड से, लेकिन जैसी वो रिम को देखता है तो वो गायब थी, क्योंकि उसने भूख के वजह से वो पूरे कास्टल पर तबाही मचा देती है, जिसे देखकर वो गार्ड रेंगा और किंजी को लेकर अपने चीफ के पास चले जाता है। जब चीफ पीछे मुड़कर किंजी को देखता है तो वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है, क्योंकि असल में वही आंट क्वीन थी जिसे कि 300 साल पहले किंजी ने बचाया था और वो उस जगह में किंजी को ज़िंदा देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और उन लोगों को डिनर में भी इनवाइट करती है। डिनर के दौरान वो क्वीन आंट किंजी को बताती है कि तुम्हारे जाने के बाद सारे के सारे मॉन्स्टर्स सिटी के ऊपरी सतह में पहुँच गए थे और जैसे कि ह्यूमंस पहले से ही कमज़ोर थे तो हमने उनके ऊपर राज करना शुरू कर दिया। वैसे अगर तुम होते तो शायद ऐसा नहीं होता। तभी उसी वक्त उस जगह में एक इंसानी गार्ड आकर आंट क्वीन को कुछ इन्फॉर्म करता, वो किंजी को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और उस जगह में रोने लगता है, क्योंकि उसे लग रहा होता है कि किंजी इस जगह में उसे रेस्क्यू करने के लिए आया है। वो रो रहा होता है और उसे सब कुछ बता रहा होता है कि कैसे वो उनसे आठ घंटे काम कराते हैं दिन की और बस दो ही दिन की छुट्टी देते हैं। इस चीज़ को देखकर किंजी उसे काफ़ी ज़्यादा कूटता है और कहता है कि अगर तुमने 300 साल पहले देखा होता इंसानों के राज में तो तुम ये बात कभी करते ही नहीं, वहाँ तो हमें साल में भी छुट्टी नहीं दी जाती थी। वेल आंट क्वीन उस जगह में रिवील करती है कि हम वैसे तो इंसानों के ऊपर कोई भी अत्याचार नहीं करते हैं, क्योंकि हमें तुमसे सीख जो मिली थी। इंसानों का इस जगह से कम होने का रीजन इंसान खुद ही है। वेल इसके बाद किंसी उससे पूछने लगता है कि क्या मैं डीमन किंग से मिल सकता हूँ? तो जिस पर कि आंट क्वीन बताती है कि मुझे नहीं लगता क्योंकि सिर्फ़ हाई लेवल के बंदे डीमन किंग से मिल सकते हैं। अब जिस पर कि किंसी उस जगह में तैयार हो जाता है, अपनी रैंक को बढ़ाने के लिए वो डीमन किंग की आर्मी के अंदर काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है, इवन की उस जगह के वर्कर्स को भी मोटिवेट करता है। वेल उसके काम के साथ साथ धीरे धीरे करके उसकी रैंक बढ़ने लगती है और वो आर्मी में उसे चीफ ऑफिसर की भी मिल जाती है। फाइनली वो कुछ ही दिनों बाद जनरल भी बन जाता है। वो इसके बारे में इंसानों को भी बताता है और कहता है कि मैं ज़रूर इस चीज़ को जल्द से जल्द ठीक कर दूँगा। उसकी बढ़ती हुई प्रोग्रेस को देखकर डीमन आर्मी के कुछ चीफ ऐसे भी थे जो कि उससे जलते थे, इसलिए वो सबके सब किंजी का टेस्ट लेना चाहते थे। वेल, उनमें से एक बंदे का नाम पावर था, दूसरे बंदे का नाम रू और तीसरे का नाम हेलर। जो पावर होता है वो किंजी को एक मिशन देता है जहाँ पर उसे एक वॉर्म वाले मॉन्स्टर को हराना था जिसने की पूरी सिटी में तबाही मचा के रखी हुई थी। उसे लग रहा होता है कि ये काम तो किंजी कर ही नहीं पाएगा, लेकिन रिम एक ही मुक्के में उस वॉर्म को उसकी औकात दिखा देती है। तो जिस पर कि वो वॉर्म पार्टी बदल के किंजी के साइड को ज्वाइन कर लेता है और किंजी भी उसे अपने ग्रुप में रख लेता है। इस चीज को देखकर पावर काफी ज्यादा हैरान होता है कि वो फेल हो चुका है। वेल, अगले दिन रो यहाँ पर किंजी को चैलेंज करता है कि मैं भी देखता हूँ तुम इस बांझर जमीन को कैसे वापस से उपजाऊ बना सकते हो। वैसे ही टास्क मुश्किल तो था, लेकिन किंजी तभी भी इसे एक्सेप्ट कर लेता है। वेल, वो उस जगह की मिट्टी को सॉफ्ट करने के लिए उस वॉर्म को उस जगह में रिंगाता है, जिस पर कि थोड़ी देर में वहाँ की मिट्टी सॉफ्ट हो जाती है। इसके बाद किंजी रेंगा को कहता है कि क्यों ना तुम अपनी मैजिक से यहाँ पर प्लांट्स उगाओ। वो यही करती है और वो यहाँ पर मिलकर रो को भी हरा देते हैं और उसका प्लान भी फेल हो जाता है। अब सिर्फ और सिर्फ हेलर बचा होता है।
वो कहता है कि और बेवकूफ़ हो सकते हैं लेकिन मैं नहीं। वो यहाँ पर अपना दिमाग चलाता है और वो उनके ग्रुप के सबसे ज़्यादा वीक बंदे को ढूंढने लगता है। वेल, इस जगह में रैम को तो हरा पाना मुश्किल था और साथ ही साथ किंजो भी कोई नॉर्मल पर्सन नहीं था, इसलिए उसे उसके ग्रुप में एक लड़की दिखाई देती है जो कि और कोई नहीं बल्कि रेंगा होती है। वो यहाँ पर डिसाइड करता है कि वो रेंगा को ही फायदा उठाएगा। अब अगले दिन जब रेंगा अपने बाथरूम में नहा रही होती है तो हालर उस जगह में पहुंच जाता है और वो वहाँ उसकी फोटोज खींचने लगता है, जिस पर कि रेंगा कुछ भी नहीं बोल पाती क्योंकि वो उसका सीनियर जो था वो यहाँ उसकी तस्वीरें खींचने लगता है और जैसे ही वो फोटोज को देखता है तो वो काफी ज्यादा हैरान होकर बेहोश हो जाता है। एनीवेज, इसी के साथ इसका पार्ट वन यहीं पर ही एंड हो जाता है। आप कमेंट में जरूर बताना कि इसने क्या देखा होगा। तब तक के लिए बाय बाय।